पगली बांदे का स्टाइल लोग एक अलग ही अपना चुका है क्योंकि उसे ना किसी आएने की ज़रूरत हो ना ही किसी की मरती बस चाहिए तुकर की पगली पगली बस चाहिए तीदि ना किनी आज की युवा पीड़ी जो भूल रही है वो है अपनी सिल्स्कृटी और अपनी विरास्त आज की युवा पीड़ी पर रग चड़ा है पस्चिन सब्रता का बाज सब्रता का रही है पस्चिन सब्रता को बचा ले कि वह पस्चिन सब्रता पुली में से एक है फिरोधपुर के गाउं मलू वाजा का रहने वाला मनजीत से जैसे अनों कि वहाँ बघ्ली बांग कर अपनी सर्दाली को बघ्रार रखा बलकि वो आज युवाओं के लिए प्रेणा बना हुआ है बर्दल फिरोजपुर के गाउं मलुवाला में रहने वाला मंजीत से पूली शिक्षा के दौरान पगड़ी बांदने के कारण अबसर लीड हो जाया का था इस पर मंजीत की मा ने उसे तारा देते हुए कहा कि तुम से अच्छी तो तुहारे बुसरु थे जो चब्दे करते बगड़ी बांदने थे और यही बाद मंजीत सिंके बहर में एक इसकदर ख़र कर गई कि उसने मठी मान मा को कुछ कर दिखाने की थाली और फिर्वो बच गया बगड़ी का मा है क्योंकि बगड़ी बांदना तो बहुत दोग जानते हैं लेकिन जो तरीका मंजीत सिंक में अपनाया है उसे दिखकर आग भी हैरब में पढ़ जानेगी कि क्या को इस तरीके से भी इस तरह की बिर्वरी बगड़ी बांद सकता है आपनी मा को कुछ कर दिखाने की इच्छा मन में लिए मंजीत पढ़ेंड़ा में ग्रिजूइशन की पढ़ाई की लिए आ गया मांग वारा मतार्ग में किये गए दाने की बास मजीत सिख के ये फ्रेड़ा बढ़े और उसे पगड़ी बादने में इसकदर महारत हासिर कर ली कि देखने वाले दग रह जाए मजीत सिख ने पगड़ी बादने का जो तरीका अप्काया है वो हर किसी को एरग में डाव देता है मंजीष सिंच से आज गभर्क पगडभादने की ट्रेेनिंग ले रहे हैं महीं मंजीष सिंच की पगड़ी बादने की एकला हर किसे के लिए चर्चा का भुश्य बनी हुई है शहर के युगाउं का एक बड़ा नायगा उस vendor पगड़ी बादना सीप चुका है ये दुटी मजीद के लिए उसकी इस कला के लिए प्रेडा बनी उनकी मा की कहाली देखिए उसके पगड़ी बांगने के इस अंदाज को कि किस तरा वो पगड़ी बांगने को लेकर इतना चर्चित हुआ और दिने किये मंजीद सिंगों जिससे केवल आईने के बगएर ही नहीं बनकी आंकों पर पट्टी मान कर पगड़ी बांगने में भी महाराथा पर कीये मंजीद यहां खुट के तर्बन दंसार को पाभू भी अंदाज में सजा देता है वही आखो पर बढ़ी बात कर, दूसरों के सिलों पर भी बेतरीन अंदाद में पगडी बात सकता है यहीं पर बखता है, मंजीत के फगडी बातने के एक और अंदाद रहे ही वाइस बसवार मंजीत से तो इससे चलती पारिकवर जद फ़लों भी मंजीत के पगड़ी बांदे के सिस्तारी के राब देनी होगी, उसके पगड़ी बांदे के निराले अंदास ते लोग है राम रहता है वह मंजीत से उन्हीं हुआ के लिए प्रेणा बन चुका है तो अपनी सहसे के कुप बूरें सादिकों में है शेरादी, शेरादी, सानु कंडेलो कपञ्यादी वैस जालतों किसी बड़ मद्स पर पपॉम करें ताकि युवाउं में पगड़ी बाढने का स्क्रेश बट सकें वहीं मंजीर सिंह ने सिख्ह उगों द्वारा केश कट्ट करवाने पर अफ्सूर्श जताती हुए काहा कि ऐसे युवाओं को वो सिखी की ओर प्रेडिस करना चाहता है वो दिखाना चाहता है कि पगड़ी से किस तरह जी उगों की सर्थारी चलगती है One New City का कहना है कि जिस तरह प्रपेग शेहर में सैलून खुले है उसी तरह शेहरों में पगड़ी अगार में भी खुलनी चाहिए ताकि तेखी भलबूर सके बढ़ना स्यावन चर्वा, MH1 New